हेलो फ्रेंड, मैं Brajesh Kumar, official YouTube channel G O V T यानी Government Jobs for you में आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में नॉन टीचिंग के सरकारी नौकरी के बारे में बताने वाले हैं। एक अच्छी वैकेंसी है और नॉन टीचिंग का वैकेंसी है, सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित है, जिसे हम रेगुलर बेसिस से कहते हैं। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा रेगुलर पोजीशन के लिए आवेदन आमंत्रित है, यानी सरकारी नौकरी के लिए। और लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में assistant librarian, senior library assistant, junior library assistant सहित विभिन्न पद हैं। एक अच्छी वैकेंसी है आज के वीडियो में। और मुझे नहीं लगता कि यह जो वीडियो है ना, इस एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड कोई यूट्यूब पे वीडियो पड़ा हो। वीडियो तो बहुत सारे हैं, लेकिन सबसे पहले वीडियो मैं बनाकर अपलोड करता हूं और इस एडवर्टाइजमेंट से संबंधित कोई अभी यूट्यूब पे वीडियो अपलोड नहीं है। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस चैनल के द्वारा वेबसाइट बनाया गया है। वेबसाइट का नाम है G O V T jobs for you dot O R G. इस वेबसाइट पर जैसे ही आप जाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। इजीली तरीके से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप वीडियो देखना नहीं चाहते हैं तो नोटिफिकेशन जरूर डाउनलोड करें, क्योंकि यह वेबसाइट आपके लिए ही बनाया गया है। इसके अलावा यह जो वैकेंसी है सरकारी नौकरी से संबंधित हैं और सभी इस और इस चैनल पर जितने भी हमारे ऑडियंस हैं, जितने भी प्रोफेशनल्स हैं, आप सभी के लिए एक सुनहरा मौका है। यदि आप बिजनेस करना चाहते हैं तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा बिजनेस है, अच्छा पैसा कमाओगे और हम मिलकर एक अच्छा बिजनेस करेंगे और अच्छा पैसा कमाएंगे। तो यदि आप बिजनेस करना चाहते हैं तो आप ज़रूर मेरे से बात करें। और बात करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, व्हाट्सअप में जुड़ जाएंगे। उसके बाद मेरा नंबर आपको मिल जाएगा और आप ज्वाइन कर सकते हैं। एक अच्छा बिजनेस है, अच्छा पैसा कमाओगे आप यदि आप बिजनेस करना चाहते हैं तो। और हम मिलकर काम करेंगे उस बिजनेस में। मैं तो ऑलरेडी पहले से कर रहा हूँ, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि आप भी इसमें आ जाएं और आप भी पैसे बहुत कमाएं और इसमें काम करें, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अब हम बात करें इसमें जो विभिन्न पद हैं, इससे पहले कि आप वीडियो को लाइक बिल्कुल भी नहीं करते और ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, क्योंकि हो सकता है कि आपके अकॉर्डिंग यह वीडियो ना हो, इसलिए आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं। लेकिन आ, मैं तो ऑलरेडी गवर्नमेंट सर्विस में हूँ और मैं जो वीडियो बनाता हूँ ना, केवल आपके लिए बनाता हूँ कि आप भी मेरे जैसे गवर्नमेंट सर्विस प्राप्त करें। और मैं गवर्नमेंट सर्विस करते हुए एक अच्छा बिजनेस कर रहा हूँ, जिसमें हमें डेली का दो घंटे टाइम मैं देता हूँ और किसी दिन दो घंटे, किसी दिन एक घंटे, और अच्छा मेरा बिजनेस चल रहा है, अच्छी प्रॉफिट हो रही है। तो इसलिए आप भी सरकारी नौकरी कर रहे हैं तो सरकारी नौकरी करते हुए बिजनेस कर सकते हैं, और यदि प्राइवेट नौकरी है तो प्राइवेट नौकरी करते हुए भी बिजनेस कर सकते हैं। यदि कोई काम नहीं करते तो भी आप बिजनेस कर सकते हैं, बट पढ़ा लिखा होना चाहिए।
तो अब हम बात करें विभिन्न पोजीशन के बारे में, तो यहाँ पे देखिए सीरियल नंबर है, यहाँ पे पोजीशन है, यहाँ पे पे लेवल है, यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज है, यहाँ पे कैटेगरी वाइज पद दिया गया है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए एक पद है, असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का एक पद है और एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए दो पद पर आवेदन आमंत्रित है। जो स्टार्टिंग का पद है, जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का जो पद है एल टेन का है, असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का एल एट का पद है और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का जो पद है एल सेवन का पद है। जूनियर असिस्टेंट के लिए टोटल आठ पद हैं, एल फोर का पद है, जिसमें जनरल कैटेगरी में पाँच पद हैं, एक ओबीसी में है और एक एससी कैटेगरी में है। जूनियर असिस्टेंट हिंदी में भी एक पद है, पे लेवल सेम है जनरल कैटेगरी में। और फाइनेंस एंड अकाउंट में जो आवेदन आमंत्रित हैं इसकी हम बात करें तो financial adviser and chief account officer के लिए एक पद है एल बारह के अनुसार। अकाउंटेंट ग्रेड फर्स्ट में सिंगल पद है, एल सिक्स का पद है और जूनियर अकाउंटेंट के लिए एल फोर के अनुसार सिंगल पद है। लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में हम बात करें तो लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में असिस्टेंट Librarian का पद है, एल टेन के अनुसार एक पद है जनरल कैटेगरी में। सीनियर लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट का एक पद है, एल सिक्स के अनुसार सैलरी मिलेगी और जूनियर लाइब्रेरी असिस्टेंट का एक पद है, एल फोर के अनुसार सैलरी मिलेगी। अब हम देखते हैं नीचे के एल फोर के अनुसार सैलरी क्या बनने वाला है। Junior system engineer grade second में एल सिक्स के अनुसार एक पद है जनरल कैटेगरी में और जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट IT में जो है दो पद हैं, एल फोर के अनुसार सैलरी मिलेगा। Junior engineer electrical grade second में एल सिक्स के अनुसार एक पद पर आवेदन आमंत्रित है। यह रही पदों से रिलेटेड सरकारी जो नौकरी है, इस सरकारी नौकरी इतने सारे पद हैं जो सरकारी नौकरी से संबंधित हैं। अब कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे भी आवेदन आमंत्रित है। तो कंट्रेक्चुअल बेसिस पे बात करें तो मैनेजर चेन्नई कैंपस के लिए एक पद है और हिंदी ऑफिसर ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए एक पद है, जूनियर प्रोग्रामर का एक पद है जो कंट्रेक्चुअल बेसिस पर आवेदन आमंत्रित है। अप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए जो अंतिम तिथि है 12 अप्रैल 2024 तक आपको अप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लेना है। यानी एडवर्टाइजमेंट जो है 15 अप्रैल 2024 को यह नोटिफिकेशन आ गया था और अप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की अंतिम तिथि जो है बारह चार दो हज़ार चौबीस शाम को साढ़े पाँच बजे तक आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लेना है। इस वैकेंसी के लिए कुछ एप्लीकेशन शुल्क लग रहा है, जिसमें जनरल, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैटेगरी में पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है। S C, S T, P W D और फीमेल कैंडिडेट और डिसेबल कैंडिडेट के लिए कोई भी एप्लीकेशन शुल्क नहीं लग रहा है। यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा आपको। अब हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए जो एज लिमिट है 45 साल है। क्वालिफिकेशन में पीजी डिग्री के साथ में post graduate diploma in management में स्पेशलाइजेशन होना चाहिए। नॉलेज ऑफ कंप्यूटर ऑपरेशंस है और या post graduate degree management MBA आपके पास है तो भी आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कंप्यूटर का ज्ञान होनी चाहिए। या इंजीनियरिंग के फील्ड में डिग्री है या डिप्लोमा है मैनेजमेंट में और कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी कंप्यूटर ऑपरेशन से रिलेटेड जानकारी है तो अप्लाई कर सकते हैं। कम से कम आठ साल का एक्सपीरियंस पोस्ट ग्रेजुएट के बाद होना चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस होनी चाहिए। यदि आपके पाँच साल का एक्सपीरियंस है सुपरवाइजरी या इंडिपेंडेंट रोल जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं।
इसके अलावा जो है असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए एज लिमिट चालीस साल है। क्वालिफिकेशन में डिग्री एनी डिसिप्लिन और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर ऑपरेशंस हैं। आठ साल का एक्सपीरियंस पोस्ट ग्रेजुएट क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग और उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस होनी चाहिए। अदर रिक्वायरमेंट भी इसमें दिया हुआ है, जिसमें विभिन्न स्किल इंग्लिश और हिंदी स्किल मांगा हुआ है। तो इस तरह से डिटेल जानकारी दी गई है। एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए एज लिमिट सेम है, क्वालिफिकेशन भी सेम है, केवल एक्सपीरियंस में सेवन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसके अलावा टाइपिंग स्पीड है पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश और रिटर्न और oral excellence sorry excellent communication skill होनी चाहिए। जूनियर असिस्टेंट के लिए एज लिमिट है बत्तीस साल और क्वालिफिकेशन में जो अभी क्वालिफिकेशन में बताया था कि बैचलर डिग्री होनी चाहिए, साथ में कंप्यूटर ऑपरेशन सभी पद के लिए मांगा हुआ है और एक्सपीरियंस में चार साल का एक्सपीरियंस आफ्टर पोस्ट ग्रेजुएट के बाद एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अदर रिक्वायरमेंट में पैंतीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से टाइपिंग स्पीड है और एक्सीलेंट ओरल और रिटन कम्युनिकेशन स्किल यानी इंग्लिश में बोलने का ज्ञान होना चाहिए। इस तरह से जो है लेटर राइटिंग से रिलेटेड भी डिटेल जानकारी होना चाहिए। जूनियर असिस्टेंट हिंदी में एज लिमिट बत्तीस साल है, बैचलर डिग्री मांगा हुआ है क्वालिफिकेशन में और हिंदी और इंग्लिश दोनों में होना कंपलसरी रहता है क्योंकि यह पद ही ऐसा है। या बैचलर डिग्री आपके पास है हिंदी और इंग्लिश में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इस पद के लिए चार साल का एक्सपीरियंस भी मांगा हुआ है। इसके अलावा विभिन्न स्किल्स हैं। फाइनेंशियल अकाउंट में जो विभिन्न पद हैं जिसमें financial adviser and chief account officer का जो पद है, एज लिमिट है पचपन साल और क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट डिग्री कॉमर्स यानी सीए या आईसीडब्ल्यूए आपके पास है तो अप्लाई करेंगे। इसके साथ में दस बारह साल का एक्सपीरियंस होनी चाहिए। पे लेवल जो है इलेवन के अनुसार एक्सपीरियंस इसमें मांगा है। यदि तीन साल का भी एक्सपीरियंस है पे लेवल टेन या छः साल का एक्सपीरियंस है पे लेवल टेन के अनुसार तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी एक्सपीरियंस ज़्यादा मांगा हुआ है इस तरह से। और अकाउंट ग्रेड फर्स्ट के लिए क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट के साथ में कंप्यूटर एप्लीकेशंस हैं या एनी डिग्री सीए या आईसीडब्ल्यूए आपके पास है और छः साल का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा इतना ही नहीं है, और भी रिक्वायरमेंट है, तो इसलिए एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करके आपको पढ़ना पड़ेगा। जूनियर अकाउंटेंट के लिए एज लिमिट है बत्तीस साल और क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट कॉमर्स विषय में होना चाहिए या एनी डिग्री यानी सी इंटर सी ए या इंटर आई सी डब्ल्यू ए आपके पास है तो आप एलिजिबल हैं, बट चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और लाइब्रेरी साइंस के फील्ड में असिस्टेंट Librarian के लिए क्वालिफिकेशन में master degree library information science 55% अंक के साथ में इक्विवेलेंट यानी फॉलोइंग ग्रेडिंग सिस्टम है, जिसमें से पीएचडी लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस या नेट या सेलेक्ट होना चाहिए। इसके अलावा evidence of innovative library services including the integration of ICT in the library है और फाइव ईयर का एक्सपीरियंस यानी फिफ्टी ईयर का experience after post graduate library experience होना चाहिए, जैसे सुपरवाइजरी या इंडिपेंडेंट रोल यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशनल लेवल का।
इसके अलावा एक्सीलेंट ओरल और रिटन कम्युनिकेशन स्किल होना चाहिए, एम एस ऑफिस का ज्ञान भी होना चाहिए। सीनियर लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के लिए एज लिमिट है चालीस साल। क्वालिफिकेशन में master degree library information science में मांगा हुआ है और थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस की फील्ड में। अंदर रिक्वायरमेंट में एक्सीलेंट ओरल और रिटन कम्युनिकेशन स्किल यानी इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल है। जूनियर लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के लिए एज लिमिट है बत्तीस साल और क्वालिफिकेशन में graduate in library information science है और चार साल का एक्सपीरियंस होनी चाहिए संबंधित फील्ड में। इसके अलावा ओरल और रिटर्न रिटन कम्युनिकेशन स्किल होना चाहिए, एम एस ऑफिस का अच्छा ज्ञान होना चाहिए। जूनियर सिस्टम इंजीनियर के लिए क्वालिफिकेशन में बीएससी या सीएस या आईटी या बीसीए आपके पास है या बी बीटेक सीएस में है या ईसी में है या आईटी में है तो आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन छः साल का एक्सपीरियंस होना कंपलसरी है इस पद के लिए। इसके अलावा और भी डिटेल जानकारी दी गई है। जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए जो क्वालिफिकेशन है बीएससी सीएस या आईटी या बीसीए आपके पास है या बी बीटेक सीएस या ईसी या आईटी यानी कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में है और चार साल का एक्सपीरियंस है तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और सभी पद के लिए एक्सीलेंट ओरल और रिटन कम्युनिकेशन स्किल इंग्लिश में होना कंपलसरी है। मेंटेनेंस एंड मैनेजमेंट में junior engineer electrical grade second में जो आवेदन आमंत्रित हैं, qualification B B tech double E या ई डबल ई या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में है तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए और कम से कम छः साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट या किसी भी रेपुटेटेड संस्था से रिलेटेड। अब जो कंट्रेक्चुअल बेसिस पे पद है इसकी हम बात करें तो यह जो पद है मैनेजर के लिए तो सैलरी है अस्सी हज़ार रुपये पर मंथ और क्वालिफिकेशन है सी ए या आई सी डब्ल्यू ए में पचास परसेंट अंक हैं मास्टर डिग्री में तो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। स्कूल लेवल का एक्सपीरियंस है तो भी चल जाएगा। हिंदी ऑफिसर के लिए आपको पता है सैलरी मैं बता देता हूँ कि पचपन से लेकर सत्तर हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी है और इस पद के लिए जो है दो साल के कंट्रेक्चुअल बेसिस पे आवेदन आमंत्रित हैं। एज लिमिट है बासठ साल। क्वालिफिकेशन में क्वालिफिकेशन तो आपको पता ही होगा इस पद के लिए दोनों क्वालिफिकेशन क्या मांगता है। आठ साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इस पद के लिए। जूनियर प्रोग्रामर के लिए जो है टू टू ईयर का कंट्रेक्चुअल बेसिस पर आवेदन आमंत्रित किया गया है। एज लिमिट है पैंतालीस साल। बी बी टेक या आई टी या सी एस या ई सी या M S C C S I T या एम सी ए है और थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर सकते हैं। यदि ये क्वालिफिकेशन नहीं है आपके पास, बी सी ए या B S C C S या आई टी में है और पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन विभिन्न जो लैंग्वेज है ना, जैसे Python, P H P, Java, dot net, ये सब लैंग्वेज आपको आना चाहिए तभी आप अप्लाई कर पाएंगे।
अदरवाइज बाद में आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित किया गया है। अब यहाँ पे आते हैं तो जनरल टर्म्स एंड कंडीशन दिया गया है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले जनरल टर्म्स एंड कंडीशन को ज़रूर पढ़ें, क्योंकि जो वीडियो हम बनाते हैं ना, वीडियो तो बना देते हैं बट इसको पूरा इतने सारे पेज रहता है, हम पूरा पढ़कर आपको नहीं सुना पाते हैं, क्योंकि पूरा पढ़कर सुनाएंगे ना तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, दो घंटे तीन घंटे का वीडियो हो जाएगा और आप देख भी नहीं पाएंगे, क्योंकि सारे डेटा आपको एक ही वीडियो देखने में ख़त्म हो जाएगा, तो आप क्या करेंगे। तो इसलिए हम पूरी जानकारी नहीं बताते हैं, कम जानकारी बताते हैं। और यह जो वैकेंसी है ना, भारतीय प्रबंध संस्थान तिरुचिरापल्ली में आवेदन आमंत्रित हैं। एक अच्छा वैकेंसी है, सरकारी नौकरी है, थोड़ा सा दूर है लेकिन दूर मायने नहीं रखता है। एक बार सरकारी नौकरी लग जाती है ना तो फ्यूचर बन जाता है। इसलिए मैं ऑलरेडी गवर्नमेंट सर्विस में हूँ और मैं जो वीडियो बनाता हूँ केवल आपके लिए कि आप इस चैनल को लाइक करेंगे।